Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhry, I am Dr. Cataract and Refractive Surgeon आज एक बहुत ही interesting वीडियो दिखा रहा हूँ आपको लेजर से चश्मा हटाने के बारे में अभी कुछी टाइम पहले मैंने एक live surgery की वीडियो अपलोड करी थी कुछ लोगों के comments आए कि Docs आप अभी भी समझ नहीं आ रहा कि आँख में actually हो क्या रहा है तो आज macro photography, macro videography के माध्यम से exactly आपको दिखाने वाला हूँ कि यह operation कैसे किया जाता है और यह operation कितना simple होता है तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आएगी चले शुरू करते हैं तो सबसे पहला काम है laser machine को आँख के साथ properly align करना तो यह जो आप red cross देख रहे हैं यह हमारी help करता है laser machine को properly align करने second step होता है आँख पे एक instrument लगाना जिसको हम लोग कहते है speculum जो आँख को laser के दुरान खुला रखता है ताकि laser firing के time आँख बन ना होता है third step होता है आँख को अच्छे से clean करके dry करना और अब आपकी आँख laser के लिए ready है और फिर हम आँख पे laser focus करके उसको start कर देते हैं तो यह जो आप देख रहे हैं blue blue light, blue blue dots यह laser की dots हैं जो आपके चश्मे का number हटा रही है तो आप देख सकते हैं इस operation में कोई दर्ग नहीं है कोई injection नहीं है, कोई टांका नहीं है, कोई blade नहीं है कोई पटी नहीं है, कोई cut नहीं है, कोई flap नहीं है, कोई hospitalization नहीं है 10 minute का काम होता है और आपका चश्मा हट जाता है और अगले दिन से आप अपनी normal routine पे भी जा सकते हैं एक बादी laser finish हो गया फिर हम आँख की उपर एक थोड़ी सी दवाई डालते हैं जिससे आँख की better healing होती है और इस दवाई को थोड़ी देर के लिए कुछ seconds के लिए हम आँख के उपर छोड़ देते हैं उसके बाद हम आँख को अच्छे से wash कर लेते हैं और आँख के उपर हम एक lens लगा देते हैं जिससे आँख बे धूल मिट्टी ना चुपके और इस lens को हम 4-5 दिन में हटा देते हैं और बस आपकी एक आँख को operation हो गया और चश्मा हट गया ऐसी हम लोग दूसरी आँख को कर रहे हैं अब सबसे पहले आँख को साफ करा अच्छे से clean कर लिया और आँख को dry कर लिया और dry करने के बाद आपकी आँख लेजर के लिए ready है फिर लेजर को focus करके लेजर को फिर से fire कर लिया अगें आप देख सकते हैं इसमें जो blue blue light दिख रही है आपको ये laser की light है जो चश्मे का number हटा रही है तो बहुत ही simple operation है इसमें बहुत जादा कुछ होता नहीं है नाम के लिए operation है लेकिन ये सारा operation सिरफ light से होता है इसमें कोई cheer fire नहीं होती कुछ नहीं होता सिरफ 10-15 सेकेंड में light से आपके चश्मे का number हट जाता और बस ये laser ने फिर से आंग के चश्मे का number हटा दिया और अगेन फिर से वही step लेजर के बाद हम आंग पर थोड़ी सी दवाई लगा देते हैं जिससे आंग की better healing हो जाए और उसके बाद हम आंग के उपर एक lens डाल देते हैं जो अगेन आपको धूल मिट्टी से बचा के रखता है और 4-5 दिन में इस lens को हम हटा दें बस खतम surgery हो गया operation और हडिका चस्मा उम्मीद करता हूँ यह video आपको पसंद आएगी बाकी आपके मन में और कोई भी questions हो तो आप में इसे comment section में पूछ सकते हैं तब तक के लिए thank you very much and I will be back soon कर दो